मैं सरवण सिंह पंधेर, Kissan Mazdoor Sangarsh Committee का सूबा जनरल सकत्तर बोल रहा हूँ। प्रधानमंत्री जी का जो दावा था कि हम 22 को 2022 को किसानों की आमदन दुगनी कर देंगे, उसकी हवा निकलती हमें नज़र आ रही है। आप देख लीजिए जिस तरह से उर्वरकों के, कीटनाशक जहरों के, डीजल की खेती मशीनरी के दाम बढ़े, हमारे इनपुट्स तो और भी अधिक बढ़ रहे हैं, किसानों की खुदकुशियाँ कर्ज के कारण ज़्यादा हो रही है और उनके दावे अभी तक सच साबित नहीं हुए। तो भाजपा के प्रधान नड्डा जी जो आज आने वाले आगामी इलेक्शन को लेकर जो है मीटिंग कर रहे हैं, तो हम कहते हैं नड्डा जी इलेक्शन के बीच आप जो मर्जी मुद्दों को विचार करिएगा, पर किसान आंदोलन चल रहा इन तीन कृषि कानूनों को रद्द करने का और एमएसपी गारंटी का कानून बनाने का, अगर आप मान लें तो फिर आप इलेक्शन जीत सकते नहीं तो आपने देखा जिस तरह से बाई इलेक्शन में 29 में से 24 में आपका सफाया हो गया, आपको पूरे आने वाली इलेक्शन जो है, जो देश के किसान मजदूर है वो सत्ता से बाहर करेंगे, कानून भी रद्द करने पड़ेंगे। और ये भी विचारिएगा, लखीमपुर के मुख्य दोषी जो केंद्रीय गृह राज्य मंत्री है उनको जेल के अंदर भेजा जाना चाहिए। तो सवा ग्यारह महीनों के बाद भी ये जो आंदोलन है पूरी जोर शोर से दमखम से जारी है और आगे भी जारी होगा। जो मोदी सरकार की पुलिस है, दिल्ली पुलिस हमारे रास्ते रोकने की कोशिश कर रही है, हम सीधा सीधा उनको कहना चाहते हैं भी हमारे सर जो सब्र का है उसको प्याला भरा हुआ उसका इम्तिहान मत लीजिए। जो भी हम फैसला करते फिर उस पर पूरी तरह अमल करते हैं। और जो गुरदासपुर जिले का है चौंतीसवां जत्था पंद्रह नवंबर को रवाना करेंगे और पैंतीसवां जत्था अमृतसर जिले का, जिसकी आज भी तैयारी के लिए मीटिंग कर रहे हैं, वो भी जल्द रवाना होगा दिल्ली मोर्चे को पक्का करने के लिए। और चन्नी सरकार से हम कहते हैं कि वैट की दरें वो कम करें और जिस तरह से गड़ेमारी और नरमे का खराबा हुआ उनका मुआवजा भी तुरंत देना चाहिए। नशे की भरमार है पंजाब में, उनको ख़त्म किया जाना चाहिए। धन्यवाद।